हलो दोस्तों नमस्कार कैसे हैं आप आप सभी का आपके अपने योट्यूब चिलने मोर क्रियेटिव पर स्वागत हैं आई याइने 36 गड़ फूड फूर आल योजना 2019 अर्थात सभी के लिए खाद्यान योजना के तहर्थ 36 गड़ राज में BPL तथा APL परिवारों के रासन कार्डों का आज से हो रहा है नवीनी करण आप जल्दी से अपने रासन कार्डों का नवीनी करण करा ले अन्य था आपको फिर रासन कार्ड पर आपको खाद्यान नहीं मिल पाएंगे आजकल हर गर में रासन कार्ड जरूरी होता है आदार कार्ड जरूरी होता है पेल कार्ड जरूरी होता है इसलिए सरकारे समय समय पर इनका नवीनी करण या फिर अपडेशन करवाते रहती है उस दवरान हमको यदि जानकरे मिलती है तो हमें इन सब कामों को फटापट करव पालेने चाहिए अन्य था अचानक कोई समय पर यदि इन सब चीजों की जोरत पड़ती है तो उस समय काम रुख जाता है और फिर ज्यादा आर्थिक हाने होती है मतलब ज्यादा पैसे दे करके काम कराने पड़ते हैं तो इस प्रकार से आज हम देखेंगे कि आपके लिए सरक आज से रजिस्टेशन या नविनी करण करवाने जा रही है तो चलिए देखते हैं खबर पूरी विस्तार से इसके तहट आपको क्या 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 डाकूमेट लगेंगे उसके बारे में भी देखेंगे आज इस वीडियो में 16 जुलाई 2019 का अपडेट है कुछ दिन फिक्स किय आपको दिक्कत हो सकती है चलिए देखते हैं खबर पूरी विस्तार से यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरू करिएगा और अभी तक आपने चेनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसी प्रकारी खबरों के लिए चेनल को सब्सक्राइब कर ले तथा अगले वीडियो के लिए बेल आइकान पर क्लिक कर दें ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिपिकेशन सिग्रता से मिले चलिए देख लेते हैं 36 गड़ आज से राजभर में बनाये जाएंगे नए रासन कार्ड पुराने रासन कार्डों का नविनी करण भी होगा 15 जुलाई 2019 को यह खबर आई है फूड फार आल योजना के तहत राज सरकार 15 से 29 जुलाई तक नए रासन कार्ड बनाने और पुराने रासन कार्ड के नविनी करण के लिए प्रदेश भर में सिवीर लगाएगी कबसे 15 जुलाई से 29 जुलाई अर्थात लगबग 15 दिन के आसपास यह काम चलेगा पूरे राजबर में सिवीर लगा लगा करके जो 5 साल से पुराने कार्ड हैं वे लगबग 58,54,000 रासन कार्ड हैं उनका सबका नविनी करण होगा आविदन लेने के बाद 1 से 8 सिवीर लगा कर नए रासन कार्डों का वितरन किया जाएगा जैसे आपके आविदन ले लिए गए हैं उसके बाद उन पे रासन कार्ड बनेंगे और फिर 1 से 8 सिवीर लगे थे वहीं पर पुना सीविर लगा कर आपको नए रासन कार्ड दिये जाएंगे उसके बाद आप उन रासन कार्डों से खाध्यान ले सकते हैं सस्ते में खाध्यान प्रोवाइड करती ही सरकार वैसे तो 36 सरकार अभी पूरे देश में ऐसी सरकार है कि धान का जो खरीदी है वह 25 रूपे प्रती कुंटल के इसाफ से कर रही है बहुत अच्छी बात है अभी देश में कहीं पर भी कोई भी सराज सरकार इतने रेट से धान नई खरीद रही है सारोजनी वित्रन पनाली आदेश 2016 के खंड 4 उपखंड 6 के प्राज़ानों के मताविक रासनकार जारी की जाने के 5 वर्स तक ही वैद होते हैं इस हिसाब से वर्स 2013-14 में बनाएगे रासनकार 2018 तक वैद हैं इसके बाद इनकी वैदिता समाप्त हो चुकी अब नए सिरे से जिले में रासनकार बनाए जाएंगे हाला कि अमान होने के बाद भी लोगों को परिशानी न हो इसलिए पुराने कार्ड से ही रासन का वित्रन किया जाएगा ध्यान रखियेगा 5 साल तक कोई भी रासनकार वैद होता है उसके बाद आपको नविनी कराना परता है ये हर जगे ये हर राज्यों में ऐसा होता है फिर भी सरकार में सहुलियत के इसाब से पुराने रासन कार्डों पर ही आपको खाद्यान देने की बाद कही है जब तक के आपके रासन कार्ड नविन नहीं हो जाते और डेट के मुताबिक यदि उन कार्डों को आपन बनाए जाएंगे ठीक है जी BPL तो बनेंगे बनेंगे उनके रासन कारड़ों का नमीनी करण तो होगा ही होगा लेकिन APL परिवारों के रासन कारड़ों का भी नमीनी करण होगा इसलिए दोनों परिवारों के चाहे वो BPL रासन कार्ड हो या फिर APL रासन कार्ड हो सबी अपना कार्डों का नवीनी करण करवा लें आविदन के लिए आपको क्या क्या लगेगा सबसे पहले तो दो फोटो अधर कार्ड और बैंक खाते की फोटो काफी ठीक है नवीनी करण के लिए एक पन्ने के आविदन पत्र में जानकरे देनी होगी एक आपको आविदन लिखना होगा कि मैं फलाना फलाना आदमी हूँ मैं इस गाउं में रहता हूँ इस सोसाइटी से मुझे खाद्यान मिलता है क्रपिया मेरे परिवार में इतने सदस्य हैं सबका नाम लिख दें सबकी एज लिख दें और मुझे यह कार्ड इस सन में बना था अब मुझे नया कार्ड बनवाना है क्रपिया बनवाने की क्रपा करें ठीक है इस प्रकार से आप एक आविदन लिख दें कोरे कागज में और आपको परिवार के मुख्या की दो पासपोर्ट फोटो चाहिए और आधार कार्ड चाहिए उसकी भी फोटोगाफी और बैंक खाते की फोटोगाफी यह तीन डाकुमेंट आप लगा दे और आविदन लगा दे और उसके बाद उनको आप दे दे ठीक है पुराना जो आपका रासन कार्ड होगा उसकी भी फोटोगाफी आया जा रहा है नया रासन कार्ड मिलने के बाद ही पुराना रासन कार्ड जमा करें जब तक के आपको नया रासन कार्ड नहीं मिलता आपको हर जगे फोटो का भी देना ठीक है ना और जब नया रासन कार्ड आपको मिलेगा तभी आप पुराना रासन कार्ड जमा करें अन्य पर भी कोई पैसे की बात नहीं कहेंगे ये सरकार ने मतलब free of caste यह रासनकार बनता है लेकिन कहीं कहीं आजकल क्या होता है कि थोड़ा वो चलता है 150 देदो जो नगरपाली गागी अधिकारी होते हैं वे लेते हैं लेकिन यहां पर कहीं पर कुछ भी पैसे का लेंदे नहीं होगा इसलिए करपिया ध्यान रखिएगा तो इस प्रकार से जानकारी थी जल्दी आप प्रासनकार नवीन करवाले जदी आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइज जरूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्ट्राइब नहीं किया तो इस प्रकारी खबरों के लिए योट्योब चैनल मोर क्रियेटिव को झाल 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 झाल